हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल में जिसका नाम है Career Bhai. दोस्तों, बात आज हम करने वाले हैं कि अकाउंट एग्जीक्यूटिव्स का काम क्या होता है। तो दोस्तों, Account Executive एक बहुत ही बढ़िया पोस्ट होती है और इसके ओपनिंग्स भी काफ़ी जगहों पर आपको देखने को मिल सकते हैं। तो बेसिकली Account Executive करते क्या हैं, इनका जॉब डिस्क्रिप्शन क्या होता है, इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या होती है, क्या-क्या एक्सपर्टीज़ इस जॉब को करने के लिए लगती हैं और इनकी एक एवरेज सैलरी क्या होती है, इस सभी के बारे में दोस्तों हम डिस्कस करने वाले हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले एक बहुत छोटी सी आपसे रिक्वेस्ट है और वो चीज़ ये है कि अगर आप इस चैनल पे नए हैं और ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियोस आपको देखना पसंद है, ऐसे ही अलग-अलग जॉब डिस्क्रिप्शंस आपको देखना पसंद है, तो दोस्तों प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। ये चैनल आपको ऐसी बहुत सी इंफॉर्मेशन देने वाला है, तो दोस्तों ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर दें और साथ ही साथ यहाँ पर जो नीचे बेल आइकॉन आपको दिख रहा है उसके ऊपर भी ज़रूर क्लिक कर दें। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों शुरुआत करते हैं इसके जॉब डिस्क्रिप्शन से। तो बेसिकली दोस्तों Account Executive जो होता है वो बेसिकली कस्टमर रिलेशन, साथ ही साथ उनके जो कैंपेन्स डिज़ाइन किए जाते हैं किसी भी कंपनी के, तो उसके लिए बहुत ज़्यादा जिम्मेदार होता है। वो काम जो है वो कस्टमर एग्जीक्यूटिव या हम कहें कि Account Executive बहुत फ्रंट लाइन पर देख रहा होता है। वो रिस्पॉन्सिबल होता है कि किस तरीके से नए कस्टमर्स जो है उनको अप्रोच किया जाए, कैसे डील्स को फिक्स किया जाए, कैसे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को एंगेज करने वाले एडवर्टाइजिंग कैंपेन वहाँ पर शुरू किए जाएं। तो इस सभी के लिए जो है वो Account Executive रिस्पॉन्सिबल होता है। लेकिन दोस्तों ये तो हो गया छोटा सा डिस्क्रिप्शन, अब थोड़ा सा डेप्थ में चलते हैं। तो दोस्तों अगली चीज़ ये Account Executive क्या करते हैं, तो वो ये करते हैं कि एक डिटेल एनालिसिस बनाते हैं कि हमारे पर्सपेक्टिव बायर्स कौन हैं, हमारे कस्टमर्स कौन हैं और एक कस्टमर सेंट्रिक प्रोडक्ट हम कैसे बनाएं और उसको एडवर्टाइज कैसे करें। तो ये जो सॉल्यूशंस होते हैं वो किसी मिड साइज बिजनेस के लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होते हैं, क्योंकि उनको अपने पोटेंशियल बायर्स तक पहुंचना होता है, जिसकी वजह से एक डिटेल एनालिसिस करने वाला आदमी, साथ ही साथ एक ऐसे बिजनेस प्रोडक्ट को पुट फॉरवर्ड करने वाला आदमी जो कि लोगों तक पहुंचे और लोगों को कन्विंस हो पाए कि हाँ ये प्रोडक्ट जो है वो एक्चुअली हमारे काम में आ सकता है या ये सर्विस जो है वो हमारे काम में आ सकती है और यही बेस्ट चॉइस है। तो ये लोगों को कन्विंस करना ये भी इनका काम होता है। उसके लिए स्ट्रेटजीज बनाना, उसके लिए डिटेल एनालिसिस बनाना, उसके लिए स्टडी करना, तो ये सारी चीज़ें भी उनके रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ में आती हैं।
साथ ही साथ दोस्तों, हर एक कंपनी के कुछ ना कुछ टारगेट्स तो होते हैं कि इस मंथ एंड तक हमें इतने कस्टमर्स तक पहुंचना है, इतने कस्टमर्स का डाटा कलेक्ट करना है जो कि हमारे पोटेंशियल बायर्स हो सकते हैं, उन उनसे जो है वो कॉल करना, उनसे मैसेज पे बातचीत करना, उनको ईमेल्स भेजना, प्रमोशनल मेल्स भेजना या मैसेजेस भेजना, तो ये सारी चीज़ें भी एक Account Executive को देखनी पड़ती है। और साथ ही साथ ये भी देखना पड़ता है कि क्या हमारे जो कंपनी के गोल्स हैं कि इतने बायर्स जो हैं उनसे कांटेक्ट तो हो गया, लेकिन उतने बायर्स हमारे एक्चुअल सर्विस को लेने में भी वहाँ पर जो है वो रेसिप्रोकेट होने चाहिए, यानी कि कन्वर्ट होने चाहिए। जितनों को हमने कांटेक्ट किया है उतने लोग आने चाहिए, तो उसका भी एक डेडलाइन होता है, वो भी उनको मीट करना पड़ता है। इसके अलावा इनके ऊपर कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ और भी होती हैं। उसमें से सबसे पहली ये है कि बेसिकली उनको अपना जो है वो एक कस्टमर बेस भी बनाना पड़ता है। ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को ढूंढना कि जो पोटेंशियल बायर्स हो सकते हैं उनको ढूंढना, और साथ ही साथ अगर उनमें से कोई लोग जो है वो उनकी सर्विस लेते हैं तो उसका पूरा जो एक एनालिसिस है और पूरा जो एक डेटा है उसको मेंटेन करके रखना, उसके रिपोर्ट्स बनाना, ताकि आगे चलकर उनकी जो नए नए प्रोडक्ट्स हैं उसकी भी वहाँ पर एडवर्टीज़मेंट की जाए। क्योंकि जो आपके अभी के कस्टमर्स हैं बहुत ज़्यादा मुमकिन है कि अगर उनको सर्विस पसंद आई तो वो बार बार आपसे सर्विस ले सकते हैं। तो उनके साथ एक अच्छा रैपो बना करके रखना, उनको हमेशा आपके प्रोडक्ट के बारे में लूप में रखना, उनको हमेशा इन्फॉर्म करते रहना, ये भी इनका काम होता है। साथ ही साथ जो बाकी की टीम्स होती हैं, मान लीजिए लॉजिस्टिक्स की टीम है या जो सर्विस वाली टीम है जो एक्चुअल लोगों को सर्विस देती है प्रोडक्ट लेने के बाद, तो उनको ट्रेन करना या उनको बिजनेस की स्ट्रैटेजीज जो है वो समझाना कि किस तरीके से बिजनेस करना है, हमारे मॉरल्स क्या हैं, हम कौन से एथिक्स को लेकर के चलते हैं, तो ये सब कुछ मेंटेन करना, उसको मैनेज करना, ये भी जिम्मेदारी जो है वो Account Executive के ऊपर ज़रूर होती है। तो दोस्तों अब बात करें कि इस तरीके का जो जॉब है जिसके अंदर इतनी सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं, तो इसको संभालने के लिए किस तरीके के स्किल्स आदमी के अंदर होने चाहिए या कंपनीज जो है वो किस तरीके के स्किल्स एक पोटेंशियल कैंडिडेट में देखती है। तो दोस्तों सबसे पहला स्किल तो ये है कि उसके जो वर्बल और रिटन कम्युनिकेशन स्किल्स हैं वो बहुत ही ज़्यादा बेहतर होने चाहिए, क्योंकि जाहिर सी बात है कि ये आदमी जो है वो डायरेक्टली आपके कस्टमर्स के साथ बातचीत करता है, आपके प्रोडक्ट्स के बारे में बताता है। तो कोई भी कंपनी यही चाहेगी कि वो आदमी जो है वो बातचीत करना जानता हो, उसको बड़े ही अच्छे तरीके से बातचीत करने का सलीका आता हो, जिससे कि सामने वाला इस बात के लिए कन्विंस हो जाए कि हाँ भाई ये प्रोडक्ट जो है वो हमें एक्चुअली फ़ायदे का वाला जो है वो साबित हो सकता है। तो इसकी वजह से एक्सेलेंट वर्बल कम्युनिकेशन स्किल्स और रिटन स्किल्स भी होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दूसरी बात यह है कि इस तरीके के जो जॉब्स होते हैं उसके लिए अलग से सॉफ्टवेयर्स भी बनाए जाते हैं जिसके अंदर पूरा डेटाबेस होता है, तो उससे फ्रेंडली होना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसका मतलब ये है कि आपको जो है वो वहाँ पर बहुत अच्छी तरीके से कंप्यूटर का ज्ञान होना चाहिए। अगर आपको एम एस एक्सेल या एम एस ऑफिस जैसे चीज़ों का ज्ञान है तो एक बहुत बढ़िया चीज़ हो जाएगी, ये एक एडेड एडवांटेज होगा। लेकिन अगर नहीं भी है तो बाकी के स्किल्स के दम पर आप उसको जो है वो थोड़ा सा कन्विंस कर सकते हैं कि भैया ये स्किल मेरे पास थोड़ा कम है लेकिन मैं सीख जाऊंगा, लेकिन बाकी के स्किल्स मेरे पास हैं। तो बाकी के स्किल्स कौन से हैं, चलिए वो भी देख लेते हैं। तो दोस्तों अगला स्किल ये है कि जिस इंडस्ट्री में ये आदमी काम करने वाला है, मान लीजिए कि आ, कोई ऐसी इंडस्ट्री है जो कि एक सर्विस प्रोवाइडर है, जो कि लोगों के घर में कोई सर्विस प्रोवाइड करती है, जैसे कि अर्बन कंपनी वगैरह जैसी कंपनीज हैं जो कि अलग-अलग सर्विसेज प्रोवाइड करती हैं। तो उस सेक्टर के अंदर अगर उस आदमी को काम करना है तो उस इंडस्ट्री का बहुत बढ़िया तरीके से ज्ञान होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, उस इंडस्ट्री के बारे में नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है, तभी वो आदमी जो है वो अपने नॉलेज को अपनी बातों में ढाल सकता है और सामने वाले तक पहुंचा सकता है, जिससे कि सामने वाले को भी ये लगे कि भैया ये आदमी जो है वो नॉलेजेबल है, ये कस्टमर की नीड को जानता है और उसके हिसाब से आपको प्रोडक्ट दे रहा है। तो इसकी वजह से मार्केट का, उस इंडस्ट्री का ज्ञान होना बहुत ज़रूरी है। दूसरी बात यह है कि उस आदमी के पास मल्टीटास्किंग स्किल्स होना बेहद ज़रूरी है, क्योंकि अभी मैंने इसकी पूरी जो रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं वो आपको गिनाई हैं कि कितनी सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ इस आदमी के ऊपर होती हैं। तो वो आदमी जो है मल्टीटास्कर होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तभी वो इतने सारे काम जो है वो एक साथ मेंटेन कर सकेगा, उसका एक बैलेंस बना सकेगा। साथ ही साथ वो आदमी जो है वो एक क्विक लर्नर होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि ये जो इंडस्ट्री है ये सीधे-सीधे कस्टमर से रिलेट होती है, सीधे-सीधे कस्टमर से आपका जो है वो संबंध आता है। तो इसकी वजह से आदमी जो है वो बहुत जल्दी सीखना चाहिए कि किसी कस्टमर का अगर कोई बुरा रिव्यू आ रहा है या कोई शिकायत आ रही है, कुछ सजेशन आ रही है, तो उसको किस तरीके से ऊपर तक पहुंचाया जाए। तो ये सारे स्किल्स जो हैं वो जल्दी जल्दी सीखने पड़ते हैं। तो इसकी वजह से मैंने कहा कि वो आदमी जो है वो एक क्विक लर्नर ज़रूर होना चाहिए। और दूसरी बात यह है कि सिर्फ क्विक लर्नर ही नहीं बल्कि अपने नॉलेज को अप्लाई करने वाला भी होना चाहिए। सिर्फ सीखने से काम नहीं बनेगा, उसको अपने डे टू डे काम में उसी क्षण से जो है वो अप्लाई करना भी आना चाहिए।
तो दोस्तों अब ऐसे जो कैंडिडेट्स भरे जाते हैं जिनको जॉब दी जाती है उनकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या देखी जाती है, तो कम से कम उनके पास बैचलर्स डिग्री होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर उसी फील्ड से रिलेटेड बैचलर्स डिग्री है जैसे कि एमबीए वगैरह तो और भी ज़्यादा अच्छी बात है। और साथ ही साथ कई कंपनियां पोस्ट ग्रेजुएशन कोर्सेस अगर उस आदमी ने किए हैं तो उसको भी बहुत ज़्यादा प्रेफर करते हैं, क्योंकि पोस्ट ग्रेजुएशन कोर्सेज जो है वो अगर उसी इंडस्ट्री से रिलेटेड किए हुए हैं तो वो आदमी बहुत ज़्यादा रेलेवेंट रहता है उनके लिए कि भाई इस आदमी ने जो है वो अभी फ्रेश फ्रेश उसी के बारे में सीख के आया है, तो ये आदमी हमारे लिए अच्छे तरीके से काम कर सकता है। तो इसकी वजह से ऐसे कैंडिडेट्स को जो है वो वहाँ पर प्रेफर किया जाता है। और साथ ही साथ अगर उस आदमी ने कहीं और काम किया है तो और भी ज़्यादा बढ़िया बात हो जाएगी। तो अगर कहीं और काम किया है तो उसका जो ट्रैक रिकॉर्ड है, उसका जो इंडस्ट्री में रिकॉर्ड है वो भी अच्छा होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। तो ये एजुकेशनल स्किल्स जो है वो जनरली इस जॉब के लिए कंसिडर किए जाते हैं। दोस्तों अब इसका जो ओवरऑल एक वर्किंग पैटर्न होता है उसके बारे में भी जान लेते हैं। तो जनरली इनका जो वर्किंग पैटर्न होता है वो नॉर्मल ही होता है, नाइन टू सिक्स जॉब जो होता है वैसा ही होता है। लेकिन कई बार ऐसा हो सकता है कि अगर आपके पास बहुत ज़्यादा टाइट डेडलाइन है तो आपको थोड़े ज़्यादा घंटे जो है वो काम करना पड़ सकता है, क्योंकि ये एक डेडलाइन वाला जॉब है। तो डेडलाइन अगर आपकी मीट नहीं हो रही है तो उसको आपको कुछ भी करके मीट जो है वो करना पड़ेगा। तो इसकी वजह से कुछ कुछ बार जो है वो आपको थोड़ा सा ज़्यादा काम करना पड़ सकता है। बाकी इनका जो एक वर्किंग वीक होता है वो फाइव डेज़ होता है जनरली। जो कंपनीज स्टैंडर्ड लेती है कैंडिडेट्स वो फाइव डेज़ अ वीक वाला ही उनको स्ट्रक्चर देती है। तो जनरली फाइव डेज़ अ वीक होता है और नाइन टू सिक्स वाला ही ये जॉब होता है। कभी कभार ओवर टाइम करना पड़ सकता है। तो दोस्तों कुछ इस तरीके का ये जॉब होता है। तो I hope दोस्तों आज आप समझ गए होंगे कि एक Account Executive का एक्चुअल में जॉब क्या होता है, उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ क्या होती है और साथ ही साथ इसके पास कौन से स्किल्स होना ज़रूरी होता है। तो बस दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक करना और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।